हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लेकर आ चुके हैं कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए वार्षिक मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 का यहाँ पे प्रोजेक्ट कार्य स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं विद्यार्थियों जो कि खंडवा दिया गया है और हम आप सभी के लिए विषय लेकर आ चुके हैं जो कि यहाँ पे विषय दिया गया है विज्ञान का। हम विषय के पूरे सॉल्यूशन यहाँ पे प्रोवाइड करने वाले प्रश्नोत्तर यहाँ पे माध्यम देख सकते हैं हिंदी। विद्यार्थी को कुछ निर्देश दिए गए तो सबसे पहले आपको यहाँ पे विद्यार्थी का नाम, पिताजी का नाम भर लेना है, शाला का नाम और कक्षा का नाम जरूर आप फिल कर लीजिएगा। यहाँ पे आपका जो कि ये प्रोजेक्ट कार्य है चालीस अंक का होने वाला है। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको चालीस प्रश्नोत्तर, पूरे चालीस मार्क्स के प्रश्नोत्तर हम पूरे बताने जा रहे हैं। यहाँ से देख सकते हैं आपका प्रोजेक्ट कार्य जो कि प्रारंभ किया जा रहा है खंडवा का। तो पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है। तो आप सभी को वैसे मालूम ही होगा जो कि बाईस मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद करना है क्योंकि ये बाद की परीक्षाओं में भी आपसे पूछा
देखिए बच्चों, आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना है और यहाँ पे सर्च कर देना है Study With Mind, आपको डॉट इन करके सर्च कर देना है। डिस्क्रिप्शन पे भी लिंक दी है, तो वहाँ पे लिंक दी गई है, तो वहाँ से आप जाके सर्च कर सकते हैं, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं PDF, जो कि यहाँ पे नीचे देख सकते हैं वीडियो की लिंक दी गई है, तो यहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर लीजिएगा।
पूछा जाएगा। और यहाँ पे क्वेश्चन सेकंड पूछा गया है जल चक्र, जल चक्र में सम्मिलित सम्मिलित पराक्रमों को चित्र द्वारा प्रदर्शित कीजिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक चित्र दर्शाया गया है, यहाँ पे आपको एक खंड, तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पहाड़ वगैरह बने हुए हैं, यहाँ पे झरने बने हुए हैं, देख सकते हैं पहाड़, यहाँ कुछ पेड़ वगैरह लगे हैं, यहाँ पे पानी गिर रहा है, कुछ बादल भी बने हुए हैं यहाँ पे। और यहाँ पे कुछ देख सकते हैं यहाँ पे नदी वगैरह है, नदी देख सकते हैं ये। और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ और बादल है, यहाँ पे सूरज भी निकल रहा है। तो इस प्रकार से आपको ये चित्र बना लेना है, ड्रॉ कर लेना है ये डायग्राम। और इसमें देख सकते हैं जो कि यहाँ पे ये जो कि वाटर साइकिल हो रही है, यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं जल पराक्रमण हो रहा है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं जो कि पानी यहाँ से यहाँ पे भाप बन के आसमान में जा रहा है सूरज की गर्मी के द्वारा। और यहाँ पे जो कि ये बादल आपके जो कि हो जाएगा यहाँ पे संधन हो, यहाँ पे बादल है तो बादल ये यहाँ पे जो कि देख सकते हैं पानी गिर रहा है बादलों में। तो ये प्रक्रिया यहाँ पे दोबारा फिर नदी के द्वारा, यहाँ झरने के द्वारा ये फिर से नदी में जा रहा है पानी। तो ये साइकिल जिसे वाटर बोलते हैं अपन, यहाँ पे जक, जल चक्र पराक्रम बोलते हैं इसे अपन, यहाँ पे वाटर साइकिल बोलते हैं इंग्लिश में। तो इस प्रकार से आपको ये ड्रॉ कर लेना है। कलर चाहें तो आप कलर भी भर सकते हैं। पर यहाँ पे यहाँ से आपका पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर तीसरा। तो थर्ड क्वेश्चन, क्या हम भूमि के नीचे से निरंतर जल निकाल सकते हैं, ऐसा करने में भूमि जल स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देख सकते हैं बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा भूमि के नीचे से निकाले गए भूमि जल की पुनः पूर्ति पर्याय वर्षा जल के अवतरण अवतरण रिसाव द्वारा हो जाता है हो जाती है। भूमि जल स्तर स्तर तक प्रभावित नहीं हो होता जब तक कि हम जब तक कि हम केवल उतना ही जल निकालते हैं कि जितने की जितने की प्राकृतिक पराक्रमों द्वारा पुनः पूर्ति हो जाती है। तो इस प्रकार से आपको ये आंसर लिख देना है। फिर इसके बाद आपका यहाँ से क्वेश्चन दूसरा वाला यहाँ से पूछा जा रहा है भूमि जल स्तर स्तर का पुनः पूर्ति किस प्रकार होती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों यहाँ दिया गया है भूमि जल स्तर की पुनः पूर्ति वर्षा जल के द्वारा की जाती है। वर्षा के रूप में वर्षा के रूप में गिरने वाला अधिकांश जल नदियों नदियों तथा झरनों के द्वारा समुद्र में पहुँच जाता है। तो आपको इस प्रकार से ये आंसर लिख देना है। स्क्रीनशॉट लेते जाइए और वीडियो के बाद में हम बता देंगे लास्ट में कि आपको PDF कहाँ से डाउनलोड करना है। फिर आपका पांचवा क्वेश्चन होता है, जल की बचत को दर्शाने हेतु एक एक डाई एक डायग्राम तैयार कीजिए। तो यहाँ पे डायग्राम दिया है, जल है तो कल है, इस प्रकार से आपको ये लिख देना है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं गोल आकार में यहाँ पे एक पृथ्वी बनी हुई है, आपकी पृथ्वी हो जाएगी। इस प्रकार से आप बना लीजिएगा ये पृथ्वी। आप अपने कलर से भी बना सकते हैं, कलर पेन से। तो यहाँ पे लिखा गया है, देख सकते हैं, पानी की बचत करें। पानी की बचत किस प्रकार से हो सकती है? तो पानी की बचत यहाँ नल के द्वारा, मीन्स यहाँ पे नल से जो पानी बहता है अपन को उसे बहने नहीं देना है, उसे अपन को स्टोर करके या फिर पेड़ों के वहाँ पे अपन को इसे पानी को छोड़ देना है। तो पेड़ वहाँ से देख सकते हैं, पेड़ों के द्वारा अपन को जो कि जीवन, जो कि ये पेड़ वगैरह के से ही आपका जीवन यहाँ पे चल रहा है। तो पे, पेड़ अपने जो कि है बहुत ज़रूरी है, अपने नेचर के द्वारा बहुत ज़रूरी है, नेचर में पेड़ लगाना चाहिए। तो इस प्रकार से आप ये पानी को बचा सकते हैं, पेड़ों को पहुँचा सकते हैं पानी। और इसके अलावा आप देखिए बच्चों, यहाँ से आपका अगला क्वेश्चन आता है, अपने दादा दादी से पूछकर लिखिए कि वे अपने समय में किन किन जल स्रोतों से पानी पीते थे, क्या आज उन आज उन समय स्रोतों का पानी पीने योग्य है या नहीं, वो अपने शब्दों में लिखना है। तो आप अपने बड़ों से पूछ कर ये आंसर लिख सकते हैं या खुद से भी ये लिख लीजिएगा जो इसमें दिया है। दादा दादी ने बता दें कि वे कुआँ, नदी, बावड़ी बावड़ी हैंडपंप का पानी पीते थे। आज हम आज हम स्रोतों से सिर्फ नदी का पानी पीने योग्य नहीं बचा है, क्योंकि नदियों में नदियों में अब गंदगी रहने लगी है। तो इस प्रकार से आजकल का पानी बहुत प्रदूषित हो गया है, तो नदियाँ भी प्रदूषित हो रही हैं। तो इस प्रकार से आपको ये आंसर लिख देना है। अगला क्वेश्चन आता है, क्या आप अपने आपके द्वारा कुल कुल विद्युत ऊर्जा खपत की गणना करना, जो कि ये बीस अंक का क्वेश्चन रहेगा। तो यहाँ पे आंसर पहला इसका रहेगा, क्वेश्चन दूसरे का पहला रहेगा, आपके घर में आए प्रति माह प्रति माह बिजली बिल एकत्रित कर अपने माता पिता या अभिभावकों की सहायता से निम्न तालिका को पूर्ण कीजिए। तो यहाँ देख सकते हैं एक तालिका दी हुई है आप सभी के लिए। तो इसमें पहला क्रमांक दिया गया वर्षा 2021 की गणना के अनुसार दिया है, कुल खर्च यूनिट दिया गया है आपकी, जो कि बिल आता है आपके घर में हर माह, तो उसके द्वारा यूनिट होगा। और बिजली यहाँ पे हो जाएगा बिल की कुल राशि, बिल की कुल राशि होगी, यूनिट के अपन को डिवाइड कर देना है, तो यहाँ राशि निकल आएगी। तो एक जनवरी देख सकते हैं, एक जनवरी को आपकी जैसे आई पचास यूनिट, यहाँ पे पचास यूनिट है, पचास यूनिट की इतनी यहाँ पे कितनी हो जाएगी, पचास को अपन दस से इंटू करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगी एक सौ पचास हो जाएगी, ठीक है। तो इसको दस से इंटू करके चलना है। फरवरी में आपकी आई जैसे तीस यूनिट, तीस यूनिट हो जाएगी आपकी, यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ यहाँ पे पचास हुए, तो आप लिख दीजिएगा यहाँ पे। और इसके अलावा यहाँ पे दिया गया है मार्च माह में आपकी पच्चीस यूनिट है, तो यहाँ एक सौ पच्चीस फिल कर लीजिएगा। और इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिया गया है आपको तीसरा जो सॉरी चौथा वाला अप्रैल में आपकी आई एक सौ पैंतालीस, यहाँ पे सॉरी पैंतालीस यूनिट आती है तो आपका दो सौ पचपन रुपये हो जाएगी जो। और यहाँ पे आपकी जो कि मई महीने में आती है तो यहाँ पे पचास यूनिट है तो तीन सौ रुपये आपकी हो जाएगी। तो इस प्रकार से आपको ये जो कि यूनिट इंटू करके लिख देना है। आप अपने हिसाब से घर की यूनिट के अंदाज़ा लगा के आप ये लिख सकते हैं आपके घर में कितनी यूनिट आती है, कितने हिसाब से पैसे लिए जाते हैं। तो अगस्त महीने में देख सकते हैं यहाँ पे अगस्त महीने में आपकी जैसे आती है, जून महीने में आपकी जैसे पचपन रुपये आती है तो तीन सौ पचास हो जाएगा। मई में, जुलाई में आती है पचपन, यहाँ पे पैंतालीस यूनिट तो दो सौ पचपन रुपये हो जाएगा। अगस्त माह में चालीस यूनिट है तो दो सौ रुपये हो जाएगा। सितंबर माह में जो कि चालीस यूनिट आती है तो यहाँ भी दो सौ फिल कर देना है। अक्टूबर में यहाँ हो जाएगा जो कि तीस यूनिट आती है तो यहाँ पे सौ रुपये हो जाएगा। नवंबर में जो कि तीस यूनिट आती है तो यहाँ भी सौ रुपये आप फिल कर लीजिएगा। तो इस प्रकार से ये फिल करना है। बारहवें में जो कि दिसंबर लास्ट महीना आपका आता है साल का, तो यहाँ पे पैंतीस यूनिट आती है तो यहाँ पे एक सौ पैंसठ रुपये आपको ये जो कि तालिका में फिल कर लीजिएगा। फिर आता है यहाँ पे उसी का दूसरा क्वेश्चन, प्रश्न दूसरे का दूसरा आता है, आपके व परिवार के द्वारा वर्ष के कुल कितनी यूनिट बिजली का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ हो जाएगा हमारे परिवार में एक वर्ष में कुल चार सौ पैंसठ यूनिट बिजली का प्रयोग किया जाता है। जैसे अलग-अलग जगह पे अलग-अलग बिजली का प्रयोग किया जाता है। गांव में थोड़ा कम बिल आता है उस प्रकार से, जो कि गांव में तो और शहरों के हिसाब से थोड़ा ज़्यादा आता है, तो अलग-अलग यूनिट के हिसाब से ये आपका बिल यहाँ पे आपको लिख देना है आंसर में। किन किन माह में आपके घर में बिजली के बिल, बिल की राशि कम आई, राशि, राशि कम आने का क्या कारण है? तो क्या कारण हो सकता है आप सभी को मालूम ही होगा। जनवरी, फरवरी, मार्च और अक्टूबर, नवंबर में बिजली, बिजली के बिल की राशि में कम आई, क्योंकि वहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि राशि इसलिए कम आई क्योंकि हम माह में, माह में अपने पंखा कूलर नहीं चलाते तथा यहाँ पे इस कारण से आपकी ये बिल नहीं आती है। क्योंकि आप ठंडी में जो कि आपकी ठंडी बहुत ज़्यादा पड़ने पर आप पंखा कूलर तो इस प्रकार से आप कम ही चलाते हैं तो उसके कारण आपका बिल कम आ जाता है ठंडी के महीने में। तो उस प्रकार से आंसर लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है आपका, आपके घर में विद्युत विद्युत उपकरणों विद्युत उपकरणों के कारण करने के लिए क्या आप अन्य ऊर्जा स्रोतों का प्रयोग कर सकते हैं? तो यहाँ हो जाएगा हमारे घर में विद्युत उपकरणों को संचालित करने के लिए हम, हम सोलर ऊर्जा का उपयोग करते हैं। तो सोलर ऊर्जा जो कि देख सकते हैं जहाँ जहाँ बिजली का भी ज़्यादा खपत होती है तो गर्मी में के दिनों में सोलर ऊर्जा जो कि ज़्यादा प्रयोग की जाती है। और यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपका आता है विद्युत, देख सकते हैं विद्युत ऊर्जा खपत के कम करने के प्रयोग, प्रयोग की सूची बनाइए। तो यहाँ हो जाएगा, देख सकते हैं पहले पॉइंट में हो जाएगा विद्युत ऊर्जा की खपत करने के लिए हमें सो हमें सोलर ऊर्जा का प्रयोग करना चाहिए। तो एक पॉइंट ये हो जाएगा। दूसरा पॉइंट हो जाएगा सूर्य के प्रकाश का प्रयोग, प्रयोग खिड़कियाँ खोलकर करना चाहिए जिससे विद्युत, विद्युत बल्ब नहीं जलेंगे। तो आपके जो कि आप यहाँ से कमरे के गेट, सोलर ऊर्जा, खिड़की वगैरह आप ये खोल लेंगे तो आपकी जो कि बल्ब वगैरह आपको ऑन नहीं करने पड़ेंगे, चालू नहीं करने पड़ेंगे, तो आपका बिल कम आएगा। तो इस प्रकार से आपको ये आंसर लिख देना है। तीसरा पॉइंट हो जाएगा, साधारण बल्ब की जगह C F L C F L bulb का प्रयोग करना चाहिए। तो आप सभी जानते ही हैं, साफ जो कि गाँव में जैसे प्रयोग किया जाता है वो पीले वाले बल्ब आते हैं, तो उसको ना करके अपन यहाँ पे एलईडी बल्ब का प्रयोग करें तो सी एफ एल वाले बल्ब जिन्हें अपन बोलते हैं, तो इससे आपके बिजली की खपत कम होगी। तो इस प्रकार से ये आंसर लिख दीजिएगा। फिर इसके बाद हम आपको बता देते हैं PDF कहाँ से आपको डाउनलोड करना है।
देखिए बच्चों, आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना है और यहाँ पे सर्च कर देना है Study With Mind, आपको डॉट इन करके सर्च कर देना है। डिस्क्रिप्शन पे भी लिंक दी है, तो वहाँ पे लिंक दी गई है, तो वहाँ से आप जाके सर्च कर सकते हैं, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं PDF, जो कि यहाँ पे नीचे देख सकते हैं वीडियो की लिंक दी गई है, तो यहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर लीजिएगा वर्कशीट के कार्य। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। So thank you so much.